हेलो वंदे मातरम स्टूडेंट्स, आज हम लर्न करेंगे चैप्टर नंबर थर्टीन और रिवर्स जर्नी। रिवर यानी कि नदी और जर्नी यानी कि उनका सफ़र, उनका ट्रैवलिंग। फिर रिवर की जर्नी कैसे होती है? तो वो भी घूमती है भाई, और रिवर हमेशा एक्टिव ही रहती है, आगे चलती ही रहती है, पहाड़ों से निकलती है, फिर खाड़ियों में, जंगलों में, सड़कों पे, बहुत सारी जगहों पे जाती है। उसका पानी भी हम पीते हैं, हमारे घर तक भी उसका पानी आता है। लेकिन वो कैसे आता है वो हमें यहाँ पे देखते हैं। लेकिन ये हम छोटा सा पिक्चर पहले समझ लेते हैं। अभी ये है यहाँ पे माउंटेन्स, यहाँ पे देखो ये रिवर निकल रही है। Then after यहाँ पे ट्रीज यानी कि कुछ फॉरेस्ट जैसा है। ये नदी यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से निकली। तो यहाँ पे देखो बहुत सारे बर्ड्स, एनिमल्स ने इनका पानी पिया। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे लोग रहते होंगे, इन्होंने इनका पानी पिया। फिर नदियों के किनारे कुछ काम भी किया, यानी कि कपड़े धोना, अपने एनिमल्स को यहाँ पे नहलाना, राइट। ऐसे बहुत सारा काम कुछ किसी ने यहाँ पे किया होगा ना। फिर वो पानी आया यहाँ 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 पे, फिर यहाँ से यहाँ पे होगी छोटा सा विलेज है। यहाँ पे आप देख सकते हो कोई कपड़े धो रहा है, अपने एनिमल्स को नहला रहा है, ठीक है ना। फिर यहाँ से ये पानी आया यहाँ पे, तो यहाँ पे तो भाई फैक्ट्रीज है बहुत सारी नीचे, you can see here factories है ना। तो फैक्ट्रीज से कुछ डस्ट यहाँ पे निकल रहा है, तो फिर डस्ट पार्टिकल सारे नदियों में जा रहे हैं। तो देखो अब तक नदी का पानी ठीक ठीक था, लेकिन यहाँ पे रंगीन होने लगा है। तो रंगीन कैसे हुआ? क्योंकि ये केमिकल वाला हो रहा है। यहाँ पे फिर से बिल्डिंग्स, फैक्ट्रीज ये सब है, इन सब के गटर्स एंड वो सब का पानी भी नदियों में आ रहा है। तो देखो अभी ये पानी कैसा हो चुका है, बहुत ही गंदा हो चुका है, लेकिन फिर भी नदियाँ बहती रहती है। तो अभी हम लर्न करेंगे इस चैप्टर के बारे में कि भाई नदियों की जर्नी कैसी होती है। Look carefully at the picture of the river, read what's given below. अभी ये पिक्चर्स देख के आपको नीचे दिए गए शब्दों को पढ़ना है। तो हमने पिक्चर्स तो देख लिया, अभी हम वर्ड्स को रीड करते हैं। Boat, flowing water, clouds, fish, aquatic plants, river, big boat, oil, river bank, foul smell, factories, washing clothes, animals, other works, changes city. Okay, तो यानी कि यहाँ पे हमने बोट देखी, कंटिन्यूसली फ्लो करता हुआ वाटर देखा, क्लाउड्स देखा। किसके क्लाउड्स देखे हमने? तो भाई हमने तो यहाँ पे धुएँ के क्लाउड्स देखे। Fish, aquatic plants, river, big boat, oil, river bank, foul smell यानी कि गंदे जो धुएँ होते हैं उसकी smell, factories, washing clothes, animals, other works, changes and city. Use these words and make a story. Give a title your story also. Title तो भाई हमने दे चुका है और रिवर्स जर्नी, ओके। और हमने अभी स्टोरी भी लर्न कर ली। स्टोरी कैसे लर्न कर ली कि भाई जब हमने ये पिक्चर देखा, जब हमने इस पिक्चर को लर्न किया, तब हमें सारी चीजें हमारे टेल में आ चुकी थी। नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। Look at the picture again and answer the following question. What is the color of water from where the river begins? नदियाँ कहाँ से शुरू होती है? माउंटेन से, राइट? तो हमें ऐसा पूछा गया है कि जब वो वहाँ से शुरू होती है तो नदियों का कलर कैसा था? तो नदियों का कलर थोड़ा सा ब्लूइश था, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ब्लू। आपको भी मेरे साथ साथ ये फिलअप करते रहना है, ठीक है। At some place there are many fish in river, at other places there are only a few, and at some places are dead fish. What could be reason for this? Discuss. अभी जहाँ पे जो पानी बहुत ही अच्छा होता है ना, वहाँ पे फिशेज होती है, बहुत ज्यादा होती है, राइट। पानी बहुत ही क्लीन होता है तो वहाँ पे वो सर्वाइव कर सकती है। उसका बाद जैसे पानी गंदा हो जाता है तो कुछ कुछ फिशें ही उसके अंदर रहती है। एंड फिर हम जब केमिकल्स वाले एरिया में इंक्लूड करते हैं तो वहाँ पे तो न फिश बेचारी वो भी तो मर जाएगी ना, है ना। यहाँ पे हम समंदर का किनारा देख सकते हैं, कितना डर्टी है। डर्टी क्यों है? बहुत सारे लोग यहाँ पे घूमने आते हैं, फिर यहाँ पे कुछ नाश्ता वगैरह करते हैं तो वो सारा कचरा वो यहाँ पे डाल देते हैं। तो इससे तो बहुत सारे लोग यहाँ पे घूमने जाते होंगे ना, राइट। तो ये सब उसी का नतीजा है। अभी, अभी ब-, जो पानी है समंदर का वो आगे आएगा, फिर ये पीछे जाएगा, तो अपने साथ पूरे कचरे को लेके जाएगा। फिर ये कचरा किसको मिलेगा? फिशेस को मिलेगा, तो इससे फिश भी तो मर जाएगी ना। अभी यहाँ पे हम फैक्ट्रीज को देख सकते हैं। फैक्ट्रीज में यहाँ पे पानी देखो कितना गंदा कर रखा है। What can be seen in the river before it reaches the village? जब वो, अ, विलेज तक कोई नदी पहुँचने वाली है तो आप उसमें क्या देख से, देख सकते हैं? A large number of fish. यहाँ पे बहुत सारे फिश हम देख सकते हैं।
अभी नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। अभी आपके लिए बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन आंसर्स आने वाले हैं। At which places did colour of the water the river is change, why did it's happen, discuss. अभी कौन सी जगह पे नदियों का कलर चेंज होता है? तो जहाँ पे फैक्ट्रीज आती है, फिर सिटीज आते हैं, ओके, विलेजेस आते हैं, तो सारी जगहों पे इसका कलर चेंज होता है। क्योंकि जो प्योरिटी होती है वाटर की, जब वो निकलती है, उसकी जर्नी स्टार्ट होती है, तब तक मेंटेन रहती है, लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़ना शुरू करती है तो उसको भी कई कई चीज़ें, कई कई प्लेसेस मिलते हैं जहाँ पे उसको पॉल्यूट किया जाता है, इसलिए उसका कलर भी, वाटर कलर का कलर भी चेंज हो जाता है। Which of the place shown in the picture would you like to live in, why? अभी आपने बहुत सारे पिक्चर्स देखे, उसमें आपको कहाँ पे रहना अच्छा लगेगा, क्यों? I would like to live on the bank of the river at the place before it reaches the village, because the river water is pure here and the village is also nearby. अब ये मैंने अपने हिसाब से आंसर लिखा है, अगर आप अपने हिसाब से कुछ आंसर्स लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो, लेकिन अगर आपको कुछ आइडिया नहीं है तो आप ये आंसर लिख सकते हो, क्योंकि ये क्वेश्चन आंसर्स बहुत बड़े हैं। तो मैंने यहाँ पे एक एक्स्ट्रा लाइन बनाई है और यहाँ पे भी एक्स्ट्रा लाइन बनाई है, ऊपर से बहुत छोटे छोटे हैंड राइटिंग्स में लिखा है, तो आपको भी इसी तरीके से लिखना है तो आपको इजी रहेगा। क्वेश्चन हमारा ये था कि आपको किसी जगह पे रहना पसंद है, तो भाई हमें ऐसी जगह पे रहना पसंद है कि जहाँ पे नदियाँ जो है वो गांव से पहले मिलती आती हो, यानी कि मुझे गांव में रहना पसंद है क्योंकि सबसे पहले तो नदी गांव में आएगी ना, तब उसका पानी क्या होगा वहां पे क्लीन होगा और यहाँ पे विलेज भी नियर बाय होगा, तो हमें कुछ चीजों की जरूरत हो तो हम वहां से प्रोवाइड कर सकते हैं। Would you like to change any of the things that you see in the picture? Why and how? क्या आप पिक्चर में कुछ चीजें हैं उसको चेंज करना चाहते हैं, क्यों और कैसे? I would like to change the fact that people and factory owners throw their waste into water. अभी हम कौन सी चीज चेंज करेंगे कि भाई लोग और जो फैक्ट्री ओनर्स है वो वेस्ट पानी में डाल रहे हैं, तो पानी क्या हो रहा है, गंदा, यानी कि हमारी रिवर जो है वो बहुत ही डर्टी हो रही है, तो उस चीज को हम चेंज करना चाहेंगे। What could be done to keep rivers clean? Discuss. अभी रिवर्स को क्लीन करने के लिए कितने काम आप कर सकते हो, तो अभी हम लिखे तो हम बहुत सारे काम कर सकते हैं और हमें बहुत ज़रूरत भी है, लेकिन हम मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है cloth should not be wash in rivers water. अभी कपड़े हमें यहाँ पे नहीं धोने चाहिए नदियों के किनारे।
हम लोग सिटी में रहते हैं, सिटी में हमारे घर में पानी अवेलेबल रहता है, ट्वेंटी फोर आवर्स पानी की सुविधा रहती है। लेकिन जो लोग गांव में रहते हैं वहाँ पे बहुत सारे इश्यूज होते हैं, राइट। उनको पानी मिलता है, नहीं मिलता है, कुछ दिन में कुछ और पानी आता है तो अपनी वाटर टैंक में उसको कलेक्ट करके रखते हैं, लेकिन वो पानी वो लोग कपड़े धोने में नहीं यूज करते, वो नदियों के किनारे जाते हैं और वहां पे क्लॉथ को वॉश करते हैं। River bank should not be used as toilets. Okay, तो ये सिचुएशन भी गांव में होती है कि लोग नदियों के पानी का एज अ टॉयलेट यूज करते हैं, नदियों के किनारे वो एज अ टॉयलेट वो प्लेस को यूज करते हैं, तो वो पानी बहुत ही गंदा रहता है। नेक्स्ट पेज हम देखेंगे। If you wanted to drink some water, from which part of the river would you like to drink, why? अगर आपको कुछ पानी पीना है नदियों से तो कौन से पार्ट से आप पानी पीना पसंद करोगे और क्यों? I would like to drink water from the parts where the river start. जहां पे नदियां स्टार्ट होती है वहां से पानी पीना अच्छा रहेगा। Because there are almost no impurities in river water at the place where it start, so the river the water is clean and pure. अभी वहां पे क्या होता है कि भाई जहाँ पे नदियां स्टार्ट होती है तो वहां पे कोई मतलब अंदर कोई इम्प्योरिटी जैसा नहीं होता है, पानी एकदम प्योर और क्लीन होता है और पीने लायक होता है। In the last part of the picture, the river flow into the sea. Have you ever see the sea? Where? In a movie or somewhere else? हमने लास्ट पिक्चर में ऐसा देखा था कि नदियां जो है लास्ट पार्ट में कि भाई सिटीज और वहां से होते हुए नदियां जो है वो एक समंदर में मिलती है और वहां पे उसका एंड आ जाता है। तो क्या आपने कभी समंदर देखा है? कहाँ पे देखा है? मूवीज में देखा है या फिर कहीं और देखा है? तो भाई मैंने तो देखा है तो मैंने यहाँ पे लिखा है, अगर आपने जहाँ पे देखा हो आप आंसर यहाँ पे लिख सकते हो। Yes, I have seen the sea. Our whole family had gone to Mumbai and gone to Mumbai and to Diu for a holiday. I saw the sea at both place. हम पूरी फैमिली के साथ दीव एंड मुंबई गए थे, वहां पे हमने समंदर को देखा है। लेकिन जहाँ पे रिवर जॉइंट हो जाती है ना, वो सीन हमें समुद्र के किनारे देखने को नहीं मिलता है। देखो यहाँ पे ये रिवर की जर्नी है, ये पूरी यहाँ पे स्टार्ट होती है, फिर यहाँ पे वो समंदर को मिल जाती है। नीचे देखेंगे कुछ question answers.
Have you ever seen a river or sea when? ये आपको आंसर यहाँ पे खुद से लिखना है कि आपने कहीं पे नदी और समुद्र देखा है कहाँ। ओके, जैसे हमने ऊपर का आंसर लिखा। So with your hands and draw the waves move in the sea. Waves in the sea moves up and down. अभी क्या करना है, अपने हैंड से एक अपने जो समुंदर के मूव से ना जो वेव्स होते हैं उसको ड्रॉ करना है। तो भी हमें पता है कि वो ऐसे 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 होते, अप एंड डाउन होते हैं। Okay, is the water from the sea drinkable? Why? अभी समंदर का पानी पीने जैसा होता है कि नहीं, क्यों? No, because it is very salty. वो बहुत ही सॉल्टी होता है, इसलिए वो पीने लायक नहीं होता है। Do think that there would be changes taking place in river, pond or stream at different times of the year? What kind of changes would this be discuss? अभी क्या है यहाँ पे आपके लिए क्वेश्चन है कि क्या रिवर, पॉन्ड और स्ट्रीम, स्ट्रीम यानी कि झरना, पॉन्ड यानी कि तालाब और रिवर यानी कि नदी, तो इस ईयर हम उसमें कुछ चेंज ला सकते हैं, किस तरह का चेंज ला सकते हैं उसको डिस्कस करना है। तो आपको उसको ऑब्जर्व करके आपको देखना है कि हम कौन कौन से चेंजेस ला सकते हैं, राइट, और आपको उसके ऊपर थिंक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Will there be same amount of water in the ponds or river during the rainy season in summer? क्या समर में भी जब विंटर और मानसून में पानी रहता है तब वैसा ही पानी समर में नदियों में होता है? एक आंसर हमें लिखना है कि भाई नो। क्यों नो? क्योंकि समर है जो वहाँ पे सनलाइट ज़्यादा होती है, तब वाटर जो होता है वो वैसे भी एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स यानी कि हम सब और बर्ड्स वो सब गर्मी की वजह से पानी ज़्यादा पीते हैं, एक तो वो यूज़ हो जाता है, ऊपर से इवापोरेशन हो जाता है, उसका बाष्पीभवन हो जाता है सनलाइट की वजह से, बारिश के लिए उसमें से बादल बन जाते हैं। मानसून में नदियाँ वैसे भी बहती रहती है क्योंकि बारिश होती रहती है, और विंटर में भी इतनी सनलाइट ना होने की वजह से इतना इवापोरेशन नहीं होता है और पानी का भी यूज़ बहुत ही कम होता है, लेकिन समर में पानी बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। इसीलिए अमाउंट ऑफ वाटर पॉन्ड्स और रिवर्स में सीजन समर में विंटर और मानसून की तरह मेंटेन नहीं रहता है। तो आज हमें इतना ही लर्न करना है। आपको मेरे साथ ये सारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट कर देने हैं, ओके, और अच्छे से समझ लेना है। वंदे मातरम।